गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे UP Vlogger neha sharma 1996। तो गाइस वीडियो पे बनी रहिएगा और बहुत मज़ा आने वाला है, अच्छा लगेगा व्यू मेरी तरफ का जो मैं दिखा रही हूँ। तो ये है मेरे घर के पास वाला, बिल्कुल घर के पास में ही है। तो ये है मनसा रामन। यहाँ पे बहुत दूर दूर से सभी लोग आते हैं दर्शन करने के लिए और यहाँ पे मेला भी लगता है। तो बचपन में हम लोग यहीं पे मेला पे आते थे। यहाँ पे रक्षाबंधन में मेला लगता है और रक्षाबंधन के एक महीना पहले भी मेला लगता है। तो काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं दर्शन के लिए। यहाँ पे मुंडन भी होते हैं और दिखाई भी होती, बहुत कुछ होता है। तो ये मनसाराम बाबा मंदिर है, बहुत ही अच्छा मंदिर है और सभी की मनोकामना भी पूरी होती है। तो आप लोगों को भी जो मांगना है मांग लीजिए और मैंने सभी के लिए मांग लिया है। और पीछे का स्कूल तो मैंने आपको दिखाया ही है। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं, मेरे वहाँ से दो मिनट का ही रास्ता है, मेरे मोहल्ले के बाहर ही बना हुआ है। तो मम्मी के साथ सुबह आई थी तो वही क्लिप मैंने शूट कर ली थी, तो कल मैंने ऐड नहीं किया है। और बहुत कुछ मैंने शूट भी किया है, ब्लॉगिंग की है, लेकिन वो मैंने इस, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं दिखाया है। दिखाया है पर इतना नहीं ऐड करा है क्योंकि ब्लॉग फिर बहुत लंबा हो जाता, बस इसलिए। तो कल के भी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कितनी बड़ी फील्ड है जहाँ पे मेला लगता था। तो गाइस मैं यहाँ पे आती थी भाई बहन और मम्मी पापा के साथ में मेला देखने। तो मुझे मेला देखना बहुत ही पसंद है। तो उधर हैं खंशी राम बाबा जो आपको दिख रहे होंगे, जिधर मैं जा रही हूँ, वाइट कलर की ये बनी हुई है जो सफ़ेद कलर की ये। तो मनसाराम बाबा के दर्शन करोगे तो यहाँ दर्शन नहीं करोगे तो पूरा नहीं माना जाता है, इसलिए दोनों जगह के दर्शन किए जाते हैं। फिर मैं जाती हूँ थोड़ी से आम, जहाँ से मैं आम तोड़ने जाती थी, तो मैंने देखा यहाँ पे आम लगे हुए हैं, देख सकते हो कितनी छोटी छोटी सी अम्बियाँ हैं। तो मैंने वो तोड़ <laughs> तोड़ने की कोशिश करी है, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कैसे मैं बचपन में हम लोग तोड़ा करते थे। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरी सिस्टर तोड़ रही हो, बच्चे भी हैं जो वीडियो में आना चाहते थे, कह रहे थे दीदी मेरे साथ में मैं वीडियो बनाओ, तो मैंने भी बच्चों को ले लिया है। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। तो मैं यहाँ पे आ गई हूँ तोड़ने के लिए। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, क्या बताऊँ, जैसे लग रहा था बचपना फिर से वापस आ गया हो। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिएगा और अब मैं आपको कहीं और भी ले जाऊँगी घुमाने के लिए, जहाँ पे मैं मॉर्निंग वॉक पे आया करती थी सुबह सुबह, तो वो भी दिखाऊंगी, तो देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे तोड़ने जा रही हूँ, तो कैमरा में पकड़ा रही थी, फिर आई हूँ। तो <laughs> देखो मैंने डाल को लचा के फिर मैंने तोड़े, बहुत सारे लगे हुए थे छोटे छोटे से, तो वो तोड़े हैं मैंने। वो बेटी है हमारी और बच्चे हैं साथ में, सबने बहुत एंजॉय किया सच में गाइस। बहुत दिन बाद इतना मतलब खुशी मिली है दोबारा से बचपन जीने में, बहुत ही मज़ा आता है, कभी भी नहीं भूल सकते हैं ये दिन। वही मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। फिर मैं जा रही हूँ, ये है दरी फैक्ट्री, ये भी मेरे मोहल्ले के पास में है। तो यहाँ पे बहुत सारी लेडीज़ वगैरह काम करती हैं, सबको रोज़ काम मिल गया है तो सब लोग दरी फैक्ट्री में काम करते हैं। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ का भी रिकॉर्ड कर लिया था और यहाँ से थोड़ा सा व्यू बहुत अच्छा आ रहा था, तो मैंने कहा क्यों ना रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो देख सकते हो बहुत लोग काम कर रहे हैं। ये है गाइस मेरे वहाँ की नहर, तो दो नहर पड़ती हैं, एक इस साइड है एक इस साइड, तो ये पुल है नहर का। तो बहुत ही अच्छी, मैं यहीं आती थी मॉर्निंग वॉक पे गाइस। ये जो रास्ता है बीच में जहाँ पे हम लोग अभी जाएंगे, उस पे हम लोग दौड़ लगाते थे, बैठते थे, टहलते थे, मॉर्निंग में आ जाते थे, बहुत भीड़ लगती थी। ये भी तो मैं शाम को आई थी, तीन साढ़े तीन बजे होगा, फिर भी कुछ लोग थे। तो यहाँ पे मैं जा रही हूँ और मेरी सिस्टर प्रियंका वो शूट कर रही है, बहुत अच्छा लग रहा था गाइस। मेरी बिट्टू भी मस्ती कर रही, देख सकते हो। तो ये है नहर गाइस, बहुत ही बड़ी नहर है ये, और ये है उसका पुल। और यहाँ से व्यू कितना ही शानदार है, आप लोग खुद ही देख सकते हो। तो हम लोग यहाँ पे मॉर्निंग में आया करते थे मॉर्निंग वॉक पे, और हमारे वहाँ से चार से पाँच किलोमीटर होगा। और यहाँ पे हम सब लोग आते थे, सारी सिस्टर लोग, और कुछ लोगों की तो शादी हो गई है, कुछ लोग हैं अभी भी। तो देखिए वो लोग तो आगे आगे जा रही, मैं शूट कर
तो गाइस मैं यहाँ पे आती थी मॉर्निंग वॉक पे सुबह सुबह साढ़े पाँच बजे और बहुत यादें हैं यहाँ पे, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी दिखाते हैं। तो यहाँ पे डबल है, वो नहर है ये, तो दो हैं, एक इस साइड है और एक इस साइड है। तो यहाँ मेरे वहाँ से ये चार से पाँच किलोमीटर पड़ता होगा, चार किलोमीटर तो होगा ही होगा। तो हम लोग मॉर्निंग में आते थे यहाँ पे और दौड़ते थे। तो आज आए हैं बच्चों के साथ में और मेरी एक सिस्टर है, तो बच्चों से भी मिलवाते हैं। तो बच्चे वीडियो में आने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं, तो चलिए सबसे मिलवाते हैं। गाइस मैं ये मेरी सिस्टर आप जानते ही हो प्रियंका, और बाकी ये बच्चे हैं मोहल्ले के हैं, सब लोग वीडियो में आने के लिए बहुत एक्साइटेड थे। तो सभी से मिलो, सभी लोग हाय करो और बोलो जो बोलना है।
हाय। वीडियो को लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर करना, मेरी दीदी का लाइक जरूर करना।
सब्सक्राइब ज़रूर करना।
हाँ शालू कह रही, तो अपना अपना नाम बताओ यार फटाफट।
मेरा नाम है सालू। मेरा नाम है रीना। मेरा नाम प्रियंका है। मेरा नाम डिम्पल है।
हाँ, और आपका क्या नाम है?
काया शर्मा।
और ये अनिका तो को आप लोग जानती ही हैं। तो हम लोग आए हुए हैं यहाँ पे, ये नहर, तो थोड़ी देर तक हम लोग बैठेंगे यहाँ पे, मस्ती करेंगे, तो फ़ोटो शूट करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और एंजॉय करिएगा सभी लोग।
तो गाइस यहाँ पे मैं फ़ोटो खींच खिंचवा रही थी तो वो वीडियो बना रही थी, <laughs> मुझे लगा वो फ़ोटो खींच रही है मेरा, लेकिन पीछे से व्यू कितना मस्त आ रहा था। तो मेरी ड्रेस आपको कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताना। मैं यहाँ पे अनिका को बुला रही हूँ और बहुत थक गई थी क्योंकि बहुत दिन बाद पैदल चल के इतना आए थे हम लोग, लेकिन मज़ा भी बहुत आया गाइस, शायद आप लोगों को पसंद आए।
तो गाइस आपको कैसा लगा आज का मेरा वीडियो? I hope आप सभी को बहुत पसंद आएगा। पसंद आए तो like share subscribe my channel, please guys support करिए। तो मेरे पीछे देखिए कितना अच्छा नहर है और कितना सारा पानी है, आप लोग देख सकते हो। तो अभी थोड़ा बहुत थोड़ा टहल लेते हैं और फिर घर चल के फिर अब इस वीडियो को मैं यहीं पे।
तो शायद आप लोगों को पसंद आया होगा। तो बच्चे देख लो पेड़ पे चढ़ के कितनी मस्ती कर रहे हैं, कह रहे थे दीदी मेरा वीडियो बनाओ, तो मैंने बना लिया। व्यू देख सकते हो कितना ही अच्छा लग रहा है ना। तो कि किस किस को पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और बच्चे कह रहे हैं मैं और वीडियो बनाऊंगी दीदी, तो मैं उनको जब तक मैं यहाँ पे हूँ तो ज़रूर उन्हें वीडियो में लाऊंगी, क्योंकि बच्चों का बहुत मन है और बच्चे बहुत अच्छे डांस भी करते हैं, पर मैं दिखा नहीं सकती क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है सॉन्ग डालने में। फिर मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय गाइस, अपना ख्याल रखिए, लव you all.